हे गाइस, मैं हूं Shikha, welcome back to my channel. So जब भी मैं कोई मेकअप वीडियो शेयर करती हूँ तो आप लोगों के कमेंट आता है कि हमें कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स दिखाएं जो बहुत ज़्यादा कॉस्टली ना हो लेकिन बिगनर्स के लिए एकदम परफेक्ट हो। लाइक काफ़ी सारे कमेंट्स ये भी आते हैं कि यार हम तो मेकअप नहीं करते, हमें कुछ ऐसे प्रोडक्ट दिखाओ कि कम प्रोडक्ट में हम अच्छा मेकअप लुक क्रिएट कर सकें। सो, आज जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ ना, बहुत ही अफोर्डेबल रेंज के मेकअप प्रोडक्ट्स हैं और सभी को मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है, तो लिंक सभी का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जहां से आपके लिए शॉपिंग करना आसान हो जाएगा। प्लस इस तरह के प्रोडक्ट हैं कि अगर आप अपनी मेकअप किट बनाएंगे तो अंडर फिफ्टीन हंड्रेड आपकी किट रेडी हो जाएगी और सारे ही प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, सभी की पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है जो आपको वीडियो में दिख करके क्लियर हो जाएगा। सो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं आज की वीडियो।
सो, यहाँ मैं अपने स्किन को पैम्पर कर चुकी हूँ और मेरी स्किन अब मेकअप के लिए है रेडी। फर्स्ट प्रोडक्ट जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो है blue heaven studio perfection primer और प्राइस डिटेल मैंने इसकी साथ में मेंशन कर दी है। एंड गाइस, क्योंकि आज के मेरे सारे ही प्रोडक्ट जो हैं वो फ्लिपकार्ट से हैं और फ्लिपकार्ट पर चल रही है इंडिपेंडेंस डे सेल जो कि दस अगस्त को खत्म हो जाएगी और फ्लिपकार्ट पर आपको सारे ही प्रोडक्ट मिलेंगे लोवेस्ट प्राइस में और क्वालिटी एकदम बेस्ट होने वाली है। एंड यहाँ पर आपको मिलेंगे ट्रस्टवर्दी ब्रांड्स। टेक्सचर की अगर मैं बात करूँ तो इस प्राइमर का जो टेक्सचर है ना वो जेल फॉर्म में है और प्राइमर अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये आपकी ओपन पोर्स की प्रॉब्लम को मिनिमाइज़ करता है। इसकी वजह से आपका बेस फ्लॉलेस हो जाता है और मेकअप बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब लगता है। एंड गाइस, फ्लिपकार्ट पर आपको मिलेगा latest selection with influencer style that are refreshed weekly. So आराम से आप यहाँ से कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। और प्राइमर को मैंने अपनी चीक बोन्स पर बहुत अच्छे से अप्लाई किया जिससे कि ओपन पोर्स की प्रॉब्लम ना हो और बेस एकदम फ्लॉलेस दिखे। सो यहाँ पर मैं अपनी मतलब अच्छे से प्राइमर लगा चुकी हूँ। प्राइमर लगाने के बाद मैं कम से कम एक से दो मिनट वेट करती हूँ जिससे कि जब हम फाउंडेशन अप्लाई करें तो वो पोर्स के अंदर एंटर ना करे और प्राइमर हमारा अच्छे से सेट हो जाए। एंड गाइस, फ्लिपकार्ट पर आपको मिलेगा very wide selection with great quality and genuine international brand. और जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ना फ्लिपकार्ट पर, सभी फ्लिपकार्ट अश्योर्ड हैं and go through six quality checks हैं, तो आराम से आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। सभी प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। नेक्स्ट प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ blue heaven high coverage foundation. Price detail again इसकी साथ में मेंशन है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। एक बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्रोडक्ट ये है। थोड़ी सी क्वांटिटी इसकी पंप आउट करनी है, फॉर्मूला को एक्टिवेट करना है और अपने फेस पर इसे इवनली स्प्रेड करना है। आप इसे चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस, फ्लिपकार्ट पर आपको मिलेंगे क्वालिटी प्रोडक्ट्स और अफोर्डेबल प्राइस मिलेंगे।
प्लस फ्लिपकार्ट पर आपको मिलेंगे variety of product for all your needs. Like यहाँ पर आपको होम, makeup, किचन सभी के प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स होने वाले हैं और रिलायबल प्रोडक्ट्स होने वाले हैं। सो आराम से makeup प्रोडक्ट्स आप खरीद सकते हैं। देखो आप कितना ज़्यादा अफोर्डेबल और कवरेज इसकी अब आपको दिख जाएगी। लगाने में बहुत अच्छा है। इसमें आपको काफ़ी सारी शेड मिल जाएंगी, आप अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग जो भी चाहें वो ख़रीद सकते हैं। और इसने ना मतलब मुझे एक अच्छी कवरेज दे दी, और भी ज़्यादा मैं इसको क्वांटिटी में अप्लाई करती तो कंसीलर एंड ऑल की नीड भी आपको नहीं पड़ेगी, मतलब इतनी ज़्यादा इसकी कवरेज है। पूरा टाइम देकर मैंने अपने फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड किया और उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ NY Bae HD spotless liquid concealer. Price मैंने इसका साथ में मेंशन कर दिया है। सबसे पहले मैं इसको अच्छे से ना थोड़ा शेक कर रही हूँ जिससे कि अच्छे से फॉर्मूला एक्टिवेट हो जाए और मुझे एक सटल लुक मिले। Then इसे मैंने अपनी अंडर आई पर अप्लाई किया। आप देखेंगे कि मैंने इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर में अप्लाई किया है। बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट अगर हम अंडर आई पर लगाते हैं ना तो वो गर्मी में एकदम पैची दिखने लगता है, इसीलिए हमेशा मतलब थोड़ा कम प्रोडक्ट लगाएं और बहुत ज़्यादा ड्राई प्रोडक्ट ना लगाएं। ये एक बहुत ही अच्छा कंसीलर है, इसमें आपको काफ़ी सारी शेड मिल जाएंगी। इसकी कवरेज बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, लेकिन हाँ जैसा लुक मुझे चाहिए था उसके लिए परफेक्ट है। डेली में भी आप इसे आराम से अप्लाई कर सकते हैं। लाइक आपको कहीं इंस्टेंटली जाना है, सिर्फ अपने स्पॉट पर इसको लगाइए और आपके स्पॉट हाइड हो जाएंगे। ऐसा भी नहीं लगेगा कि makeup किया है और आपका फेस भी क्लियर दिखेगा। Then again मैंने ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया। अपनी आईलिड पर भी मैंने इसको लगाया जिससे कि जब मैं आई makeup करूँ तो एक सटल लुक मुझे मिल जाए। ब्लेंडिंग बहुत ईजी इसकी है क्योंकि इसका फॉर्मूला काफ़ी अच्छा है, ब्रांड काफ़ी अच्छा है और प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है। सो अगर आपको अफोर्डेबल प्रोडक्ट चाहिए तो आप आज की वीडियो से कोई भी प्रोडक्ट पिक कर सकते हैं। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। यहाँ मैं अपने कंसीलर को अच्छे से सेट कर चुकी हूँ और नेक्स्ट प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ Marie Claire Paris Matte Set Glow Compact. Price again मैंने साथ में मेंशन कर दिया है और काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल रेंज में प्रोडक्ट है। इसमें भी आपको शेड्स मिल जाएंगी, आप अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। इसके साथ आपको स्पॉन्ज भी मिलेगा, लेकिन मैं फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से इसे अप्लाई कर रही हूँ जिससे कि मैं अपना कंसीलर सेट कर लूँ। लाइक मैं पॉइंटेड ब्रश से कंसीलर सेट करूँगी और बाकी फ्लफ़ी ब्रश से अपने पूरे फेस पर इसे अप्लाई करूँगी। हेयर लाइन का मैं स्पेशली ध्यान रखती हूँ, अदरवाइज makeup बहुत ज़्यादा अजीब लगता है अगर हम हेयर लाइन में अप्लाई नहीं करते। सो, अपने ऑल ओवर द फेस और नेक पर मैंने इसे अच्छे से अप्लाई किया जिससे कि एक सेटल बेस मिल गया जो आपको दिखने से क्लियर हो रहा होगा कि बहुत ही ज़्यादा मतलब बढ़िया बेस मेरा रेडी हो गया है। और प्रोडक्ट के प्राइस आप देखो यार कितने ज़्यादा कम है। लाइक ये जितने भी प्रोडक्ट हैं ना वो सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो हर एक इंडियन की makeup किट में होने ही होने चाहिए। सो अब स्टार्ट करते हैं आई makeup और यहाँ आई makeup के लिए जो मैं पैलेट यूज़ कर रही हूँ वो है iconic London beauty colour studio pressed powder eye shadow.
प्राइस बहुत ज़्यादा कम है लेकिन इसके कलर बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। लाइक आपको ना इसमें पाउडरी कलर और थोड़ा जो बिल्कुल मैट फिनिश में होता है वो कलर मिलेगा। इसमें आपको ग्लिटर शेड भी मिलेगी, प्रॉपरली ग्लिटर तो नहीं कह सकते, हाँ शाइनी शेड भी मिलेगी। सो ऑल ओवर मैं ये कह सकती हूँ कि यार इतनी कम रेंज में आपको इतना बढ़िया पैलेट मिल रहा है जिसके थ्रू आप बहुत ही कलरफुल और ना जाने कितनी तरह के आई मेकअप डन कर सकते हैं। सो मैं टेक्सचर आपको दिखा चुका हूँ, आई थिंक आपको दिख करके क्लियर हो जाएगा कि इसमें जो ब्लू है वो पाउडर्ड फॉर्म में है, बाकी सारे मतलब मैट फिनिश में, शाइनी में, इस तरह से हैं। सो, यहाँ मैंने फर्स्ट शेड पिक की और इसे ना मैं अपनी क्रीज लाइन में लगाऊंगी जिससे कि एक बेस मेरा बन करके तैयार हो जाए। तो अब हम करने वाले हैं एक सिंपल सा आई मेकअप। अगर आपको बिल्कुल भी आई मेकअप नहीं आता तब भी आप इसे इजीली ट्राई कर सकते हैं, और अगर आपको बिल्कुल भी मेकअप नहीं आता तो यार आज के प्रोडक्ट इतने अफोर्डेबल हैं कि आप कुछ भी खरीद लो, आराम से इनसे रोज़ प्रैक्टिस करो और आपको आई मेकअप करना आ जाएगा। So guys first of all मैंने आप एकदम लाइट शेड ली और उससे अपनी आंखों को सेट किया। उसके बाद मैंने दो शेड मिक्स किए, हल्का सा पीच और रेड कलर। आप इसे देखेंगे मैंने आउटर कॉर्नर से लगाना स्टार्ट किया। जब प्रोडक्ट ब्रश में लेते हैं, फ्लफ़ी ब्रश में, तो मैं सारा product almost product dust out कर देती हूँ, जिससे कि एकदम से ऐसा ना लगे कि आपने बहुत सारा प्रोडक्ट ऐसे अपनी आँख पर रख लिया। धीरे धीरे हम इसे सेट करेंगे, जितनी बार नीड होगी उतनी बार ब्रश में प्रोडक्ट लेंगे, लेकिन हाँ बिल्कुल भी जल्दी नहीं करेंगे, वरना वो पता है क्या अलग से ऐसा दिखता है कि आपने लेयर क्रिएट कर ली है। और ये जो मैं आपको बता रही हूँ इस तरह का है कि आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने अपनी आई पर लेयरिंग की हुई है। उसके बाद मैंने थोड़ा ऑरेंजिश शेड लिया और मैंने इसे अपनी क्रीज लाइन पर अप्लाई किया, जिससे कि रेड कलर ऑरेंज के साथ मिक्स हो जाए और एक बढ़िया सा कलर निकल के आए। यहाँ पर पता है क्या यार, मतलब मैं मोबाइल से शूट करती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है इतना ज़्यादा क्लियर नहीं हो पाता, अदरवाइज़ बहुत प्यारा ये लुक था। उसके बाद मैंने सेम पैलेट से ग्लिटरी शेड पिक की और उसे अपनी पूरी आईलिड पर लगाया। और यहाँ मेरा ऑलमोस्ट आई मेकअप डन था, मतलब आई शेडो डन डन था। सेम इसी तरह से मैंने अपनी दूसरी आई पर भी आई शेडो अप्लाई किया। नेक्स्ट प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ Mars ultra curl long lasting mascara. Price detail again साथ में मेंशन है। और ये जो प्रोडक्ट है ना, इसका ब्रश थोड़ा सा मोटा है, तो अगर आप डायरेक्टली लगा सकते हैं डायरेक्टली लगा लें, अदरवाइज़ कोई मस्कारा ब्रश ले लें, आपका कोई पुराना मस्कारा हो उसका ब्रश आप ले लें और उसकी हेल्प से अप्लाई करें। तो क्या है, इवनली स्प्रेड हो जाता है और बहुत अच्छे से लग जाता है, जैसे कि मैंने वीडियो में किया है। मैंने अपनी अपर लेशेज़ और लोअर लेशेज़ में मस्कारा अप्लाई किया। एंड गाइज फ्लिपकार्ट पर आपको मिलेंगे Flipkart assured international brands, so आप आराम से कोई भी प्रोडक्ट यहाँ से खरीद सकते हैं, लाइक सारे ही प्रोडक्ट ट्रस्टवर्दी होने वाले हैं। मस्कारा अप्लाई करने के बाद मैंने अपनी उसी ब्रश से अपनी ब्रोज़ को सेट किया, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट आज यूज़ नहीं कर रहे, तो इसकी हेल्प से भी बहुत अच्छे से ब्रोज सेट हो जाते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ब्रश में बहुत मतलब एक्स्ट्रा प्रोडक्ट ना हो, तभी अच्छा लुक आएगा, वरना वो बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाती हैं। फिर अगेन मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर, क्योंकि थोड़ा सा प्रोडक्ट ना ब्रोज के साइड में लग गया था तो वो भी सेट करना था। यहाँ मैंने एंगुलर ब्रश लिया है जिसकी हेल्प से मैंने इसको सेट कर लिया। फिर फिंगर से भी डैप कर सकते हैं, थोड़ा सा ना आप चाहें तो लूज़ पाउडर या फिर कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई कर सकते हैं।
तो एकदम सेट हो जाएगा और बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपका कोई प्रोडक्ट फैल भी गया था। नेक्स्ट प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ MICIO Grand Extra Black Kajal, जो वाटर प्रूफ है, रेंज बहुत अच्छी है और इसका जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा है। लाइक मैं वाटर लाइन में अप्लाई किया था तो एकदम ब्लैक बिल्कुल दूर से नज़र आ रहा था। काफ़ी अच्छा मुझे काजल लगा और इसको ना आप एज अ आईलाइनर भी ईजीली लगा सकते हैं और आईलाइनर लगाने के बाद आप इसे स्मज भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो टेक्सचर है ना वो इतना प्यारा था कि ब्रश की हेल्प से बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छे से आपका स्मोकी आई का लुक आ रहा था। वो मैंने ट्राई किया था, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि बहुत ही प्यारा लुक आया। बट यहाँ पर मैंने काजल के थ्रू ही आप देखेंगे कि आईलाइनर लगाया, सो एकदम सटल और बढ़िया लुक आ गया। फिर मुझे वाटर लाइन में मैंने अगेन वही रेड शेड पिक किया, एक ब्रश की हेल्प से उसको अप्लाई किया। सो यहाँ मेरा ऑलमोस्ट आई मेकअप डन था, अब कमी थी तो बस लिपस्टिक की। सो नेक्स्ट प्रोडक्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ SWISS BEAUTY से Non_Transfer Matte Lipstick. रेंज के अकॉर्डिंग बहुत अच्छी है, शेड मैंने साथ मेंशन कर दिया है यार, बहुत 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 ज़्यादा सुपर ये शेड है, मतलब लगाने के बाद ना फेस एकदम ग्लो कर रहा था, जो आपको वीडियो में दिख करके क्लियर हो रहा होगा। एंड गाइस फ्लिपकार्ट पर सारे ही ब्रांड है trustworthy, on par with latest trend design and wide selection across category. So कुछ भी आप यहाँ से खरीद सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब है। आज के मेरे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं सारे बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल और एकदम बढ़िया है, क्वालिटी सभी की बहुत अच्छी है। सो, सारे ही प्रोडक्ट मैं रिकमेंड करती हूँ। अगर आपको कुछ बहुत ही बजट फ्रेंडली मेकअप प्रोडक्ट चाहिए तो इन्हें ट्राई करके देखें, I am sure आप लोगों को भी पसंद आएंगे। और अगर आपको अपनी लिपस्टिक को एक न्यूड शेड देनी है तो मैं एक हैक आपको बताने वाली हूँ। आप कंसीलर लें, डैबिंग मोशन में उसे अपने लिप्स पर अप्लाई करें और आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी एक डार्क शेड की लिपस्टिक न्यूड शेड में कन्वर्ट हो जाएगी। क्योंकि यहाँ मुझे कंप्लीट न्यूड शेड नहीं चाहिए था बिकॉज मेरा आई मेकअप भी थोड़ा ब्राइट था और मेरा सूट भी ब्राइट था। तो मैंने इसको बहुत हल्का सा जस्ट आपको एक हैक शो करने के लिए मैंने ये लुक ट्राई किया। अदरवाइज़ सारे ही प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, सभी प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है और आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइए कि आपको ये लुक कैसा लगा। बहुत सिंपल है तो मेरे कहने से एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।